Om Shanti. My India healthy India के अंतर्गत इस स्वास्थ्य परिचर्चा में सभी दर्शकों का हमारा स्वागत है। हम पूरी कोशिश करते हैं कि हम आपको सेहतमंद बनाए रखें, लेकिन आज इस भागदौड़ भरी ज़िंदगी में हम देखते हैं कि आप अपना ध्यान नहीं रख पाते हैं और कुछ छोटी समस्याओं को नज़रअंदाज कर देते हैं। तो आज हम फिर से बात करने जा रहे हैं महिलाओं के स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के बारे में, और इसके लिए फिर से हमारे बीच में है डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, जो कि आप स्त्री रोग विशेषज्ञ हैं। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आपका इस स्वास्थ्य परिचर्चा में बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार, ओम शांति।
नमस्कार, ओम शांति।
आ, डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, जो आपने कुछ पिछले एपिसोड में महिलाओं में क्या-क्या समस्याएं आ सकती हैं, आपने उसकी कुछ समस्याएं भी बताई, जानकारियां भी दी, लेकिन हमारे दर्शकों की तरफ से कुछ प्रश्न आए हुए हैं।
जी। जी। हम्म।
तो जैसे पिछली बारी हमने जो बात की थी महिलाओं के स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के बारे में, कि वो समस्याएं क्या हो सकती हैं, उसमें आपने जानकारी भी दी थी और उसका कुछ हल भी बताया था।
जी। जी।
लेकिन आज हमारे बीच में दर्शकों के तरफ से कुछ प्रश्न आए हुए हैं, तो पहले हम उन प्रश्नों के बारे में चर्चाएं करेंगे।
जी। बिल्कुल।
आ, उनके जो प्रश्न है कि जो हमारे अंदर आपने जो बताया था कि नलियां होती हैं, है ना, और उस नल-, नलियों में सूजन आ जाती है, तो वो किस कारण से आती है वो सूजन?
जी। नली जैसे ओवरी के पास जो नली होती है उसको फेलोपियन ट्यूब कहते हैं।
हम्म। जी जी।
तो अगर इन्फेक्शन किसी भी कारण से हो, हम्म, उसके बहुत सारे कारण होते हैं।
हम्म हम्म।
इवन जो टीबी होता है, टीबी के कारण भी उस नली में सूजन आ जाती है और वो नली ब्लॉक हो जाती है, तो उसके कारण प्रेगनेंसी भी नहीं होती है और ऐसी महिलाएं अ, मतलब स्टर्लिटी उनको हो जाती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। जी।
तो स्टर्लिटी अर्थात बच्चों का ना होना, तो एक ये भी कारण होता है।
हम्म, हम्म।
और बहुत सारे बैक्टीरियाज जो होते हैं किसी भी कारण से अ, अगर उसको इन्फेक्शन हो गया तो वो सूजन हो जाती है और वो ब्लॉक होना बहुत ही आ, मतलब दुखदाई होता है मरीज के लिए।
हम्म, हम्म। जी, जी।
और एक और भी कारण होता है, जैसे कि अगर मान लीजिए एंडोमेट्रियोसिस हो गया, एंडोमेट्रियोसिस तो कहीं भी हो जाता है, तो उसके कारण भी नली में प्रॉब्लम आ सकती है।
जी। हाँ। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, एक और प्रश्न हमारे पास आया है कि जो गठान होती है, ट्यूमर, है ना, तो उसमें फ़र्क क्या होता है?
जी।
जो सिस्ट पाए जाते हैं हमारे अंदर, जो आपने बताए थे, तो उसमें अंतर क्या होता है?
वैसे शरीर में किसी भी जगह सिस्ट हो सकता है।
हम्म।
तो सिस्ट जो होता है वो चाहे प्रजनन प्रणाली हो या शरीर में भी हो, किसी भी जगह सिस्ट हो सकता है और उसके बहुत सारे वैरायटीज़ होते हैं।
जी। हम्म, हम्म।
कुछ जो सिस्ट होती हैं जिसमें कि सिर्फ फ्लूइड रहता है और कुछ वो फंक्शनल सिस्ट भी होती हैं, हार्मोनल सिर्फ प्रॉब्लम होती है, तो उसमें कोई भी घबराने की आवश्यकता नहीं होती है।
जी। हम्म, हम्म।
लेकिन अगर वो सिस्ट सॉलिड होती है, सॉलिड होती है और कभी-कभी वो मैलिग्नेंसी होती है, उसके कारण सॉलिड सिस्ट में मैलिग्नेंसी भी हो सकती है और बिनाइन भी हो सकता है।
जी। जी, जी।
तो जो सॉलिड जो सिस्ट होता है उसको ही गठान कहा जाता है,
ये सॉलिड, अच्छा, सॉलिड सिस्ट जो होता है उसको गठान कहा जाता
उसको गठान कहा जाता है। और जो सिंपल होता है वो जैसे कि फंक्शनल सिस्ट होता है, फॉलिकुलर सिस्ट होता है, कॉर्पस ल्यूटियम सिस्ट होता है, ये ओवरी की बात हम कर रहे हैं।
है। जी।
और बाकी शरीर में कहीं भी गठान हो सकती है, जैसे कि हमने फाइब्रॉइड की बात की थी, तो फाइब्रॉइड जो होता है वो यूट्रस में होता है और वो, अ, उसमें, अ, ऐसा नहीं होता कि सिर्फ पानी हो, सिर्फ लिक्विड हो, वो सॉलिड सिस्ट कहलाती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। जैसे कोई गठान में दर्द होता है तो क्या वो कोई बहुत बड़ा कारण हो सकता है?
हाँ, वैसे
या दर्द नहीं होता तो उसका कोई कारण होता है?
हाँ, तो शरीर में किसी भी जगह अगर गठानों में दर्द है तो एक इन्फेक्शन का कारण हो सकता है।
जी। जी।
दर्द ना होना ज़्यादा खतरा है, वो ज़्यादा ख-, वो ज़्यादा खतरा है।
अच्छा, दर्द ना होना ज़्यादा खतरा है। हम्म, हम्म।
जैसे हम ब्रेस्ट की बात कर रहे थे कि ब्रेस्ट में जब जो गठान होती है, क्योंकि खास वह जागरूकता बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जिसमें महिलाएं हमारे पास बहुत लेट आती हैं, क्योंकि जो पहली गठान छोटी होती है, जो कैंसर की भी जो गठान होती है वो बहुत छोटी होती है और उसमें कभी भी दर्द नहीं होता है।
हम्म। जी, जी, जी। हम्म, हम्म। हाँ, तो मुझे लगता है कि जहाँ दर्द होता है तो शायद पेशेंट डॉक्टर के पास आते होंगे कि इस गठान में दर्द है, और जहाँ दर्द होता ही नहीं है तो उसको नॉर्मल ले लेते हैं।
हाँ, तो वो ज-, हाँ, इसीलिए वो बढ़ जाता है, लेट हो जाता है।
हाँ, तो फिर लेट स्टेज में पहुँचते हैं। जी, जी।
अब जैसे मान लीजिए बच्चेदानी की गठान है, फाइब्रॉइड है, तो फाइब्रॉइड में वैसे दर्द नहीं होता है, लेकिन अगर उसमें कुछ इन्फेक्शन हो गया, उसमें कुछ डिजेनरेटिव चेंजेस आ जाते हैं, तब उसमें दर्द होता है।
जी, जी। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो उसमें ऐसे कोई ज़्यादा बहुत खतरा नहीं होता है, सिर्फ दर्द होता है। लेकिन ये गांठ जो होती है कभी भी कैंसरस नहीं होती फाइब्रॉइड की।
जी, जी। तो जैसे बताया कि जहाँ दर्द होता है तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं, बिल्कुल जाना चाहिए। लेकिन अगर जिस गठान में दर्द नहीं है तो उसको भी नज़रअंदाज बिल्कुल नहीं कीजिए, उसको भी डॉक्टर को दिखाइए, बिल्कुल ही दिखाना है, नहीं तो वो आगे चलकर गंभीर समस्या हो सकती है।
जी, उसको तो बिल्कुल ही नहीं करना चाहिए, बिल्कुल ही दिखाना है। फिर वो डॉक्टर उसमें बायोप्सी करवाता है, तब उसमें समझ में आता है कि अंदर वो कैंसर की गांठ है कि नॉर्मल गांठ है।
जी। जी, जी। तो समय से पहले मालूम चले तो
समय से पहले मालूम हो तो उसका ट्रीटमेंट बहुत आराम से हो सकता है।
हो सकता है। जी।
डॉक्टर Pushpa Pandey ji, जैसे हमने कल बात की थी टीन एज के बारे में, है ना, तो आपने बताया था कि तेरह वर्ष से मेंसेस शुरू हो जाते हैं, लेकिन कई बार देखने को मिलता है कि उससे भी पहले छोटी-छोटी जो बच्चियां होती हैं आजकल उनको भी मेंसेस हो जाते हैं, तो इसका वजह क्या है?
जी। हम्म। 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 तो पहले तो हमें ये समझना पड़ेगा कि जब बच्ची जो होती है वो एडोलेसेंट एज में चेंज होती है तो उसके बॉडी में चेंजेस आते हैं और क्या-क्या चेंजेस आते हैं ये स्पष्ट समझना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म। हम्म, हम्म।
तो वो हार्मोन के कारण चेंजेस होते हैं और ये तीन चार साल तक, दो ढाई साल तक लगभग ये चेंज चलता है।
हम्म।
तो ढाई साल तक जो चेंज होता है तो उसमें पहले थेलार्की अर्थात ब्रेस्ट डेवलप होना, फिर सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टर डेवलप होना और उसके पहले हाइट बढ़ जाती है और फिर मीनार्की, मीनार्की होता है, मतलब ये नॉर्मल कहलाता है।
हम्म। हम्म। जी। जी।
और जो नॉर्मल एज होती है अभी ये एज कम हो गई है, ये लगभग थर्टीन नहीं रह गई है।
अच्छा। हम्म, हम्म।
अब मीनार्की की जो एज है वो ग्यारह साल हो गई है और उसका कारण ये है कि एक तो एनवायरनमेंट चेंज हो गया है, एनवायरनमेंट चेंज होने के कारण, सोशल मीडिया के कारण और तीसरा जो होता है वो डाइट के कारण।
हम्म, हम्म।
आजकल लोगों की डाइट भी अच्छी हो गई है।
जी।
पहले जो गर्ल्स को दिया जाता था उसके कंपैरिजन में आजकल डाइट हेल्दी हो गई है, लोग अच्छी डाइट लेते हैं। तो इसीलिए शहरों में अगर आप देखो तो मीनार्की मतलब कि एज कम है क्योंकि शहर में डाइट अच्छी होती है, गांव में जो होता है वो थोड़ा लेट है।
जी, जी।
तो ये नॉर्मल है, इसमें कोई घबराने की बात नहीं है।
जी।
लेकिन अगर ये चेंजेस आठ साल से पहले चालू हो रहे हैं तो फिर वो ठीक नहीं है।
अच्छा। अच्छा।
इसको हम कहते हैं प्रिकॉशियस प्यूबर्टी।
जी।
अर्थात प्यूबर्टी का अर्थ होता है जब बॉडी में जो चेंजेस आते हैं उस समय को प्यूबर्टी कहा जाता है, है ना।
अच्छा, अच्छा।
जब एक बच्ची एक किशोरी में चेंज होती है तो किशोरी तो एडोलेसेंट हुआ, लेकिन जो उस अवस्था को जो चेंज होता है उस समय को प्यूबर्टी पीरियड कहा जाता है। लेकिन अगर ये और ज़्यादा पहले हो गया तो प्रिकॉशियस प्यूबर्टी, इसमें ज़रूर पेरेंट्स को ध्यान देना चाहिए क्योंकि कहीं हो सकता है कि एंडोक्राइन जो ग्लैंड्स जो बतलाए जो उसमें कहीं प्रॉब्लम हो सकती है, तो डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए उसमें।
जी, जी। आ, डॉक्टर Pushpa Pandey ji, एक और सवाल हमारे पास आया कि आ, जब मेंसेस शुरू होते हैं तो किसी को कम होते हैं, कभी-कभी होते हैं, या किसी को बहुत ज़्यादा होते हैं, या किसी को पीसेस पीसेस आते हैं, तो उसका कारण क्या है?
हम्म। उसका तो बहुत सारे ऐसे उसके कारण हैं और उसको हम अगले उसमें चूँकि मेंस्ट्रुअल साइकिल का पूरा हम डिटेल लेने वाले हैं तो उसमें हम पूरा बतलाएंगे और आप उसको ज़रूर देखना कि दर्शकों से अनुरोध है कि आगे हम इसको और बहुत डिटेल लेने वाले हैं कि क्यों किसी को कम आता है, क्यों किसी को ज़्यादा आता है, और जो पीसेस आते हैं, वो जो क्लॉट्स आते हैं, उसका कारण क्या है।
हम्म। जी, जी। हम्म।
ये सब मेंस्ट्रुअल एबनॉर्मेलिटी कहलाती है, ये नॉर्मल नहीं है।
जी, मेंसेस प्रॉब्लम के बारे में हम आगे के एपिसोड में बताने वाले हैं। आ, पुष्पा पांडे जी, जैसे टीन एज की बात करें तो आपने बताया था पिछले एपिसोड में कि उस समय जो इस एज के बच्चे हैं शारीरिक और मानसिक उनका परिवर्तन होता है या विकास होता है, तो उस समय माता-पिता को कैसा व्यवहार करना चाहिए
बिल्कुल। हम्म। और क्या जानकारी चाहिए,
और, और क्या जानकारी चाहिए, या फिर बच्चों के साथ कैसा व्यवहार भी चाहिए, क्योंकि हार्मोन्स चेंज होते हैं बच्चों के उस समय।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, जानकारी भी बहुत ज़रूरी है, फिजिकल ग्रोथ की भी जानकारी ज़रूरी है, क्योंकि जब चेंजेस स्टार्ट होते हैं तो सबसे पहले ब्रेस्ट में एक नोड्यूल आता है।
जी। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
वो नोड्यूल जो होता है थोड़ा पेनफुल होता है।
हम्म, हम्म।
तो कुछ समय पहले ही एक माँ अपनी बच्ची को लेकर आई कि मुझे तो बहुत घबराहट हो रही है, इसको गठान ब्रेस्ट में है और बहुत दर्द होता है, कहीं ऐसा तो नहीं एब्सेस बन गया है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो ये नॉर्मल है, जब ब्रेस्ट नोड्यूल स्टार्ट होते हैं तो थोड़ा शुरू में पेनफुल होता है।
जी।
तो एक तो फिजिकल जानकारी भी बहुत ज़रूरी है, ये जानकारी बहुत ज़रूरी है कि सबसे पहले ब्रेस्ट होता है और ढाई साल के अंदर तक उसको मीनार्की आ जाता है।
हम्म, हम्म। अच्छा।
अगर एक बार ब्रेस्ट नोड्यूल स्टार्ट हुआ और पाँच साल तक अगर मेंसेस स्टार्ट नहीं होता है तो डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
हो सकता है उसके अंदर कुछ जन्मजात, कुछ जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम जिससे जा जो ऑर्गन्स हैं उनमें कुछ प्रॉब्लम्स हो, चाहे ओवरीज में प्रॉब्लम हो सकती है जिससे ईस्ट्रोजन हार्मोन नहीं रिलीज हो रहा होगा, तो ये भी प्रॉब्लम हो सकती है।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म।
तो शारीरिक जानकारी भी पेरेंट्स को ज़रूरी है कि नॉर्मल क्या ग्रोथ होती है। दूसरी बात यह भी ज़रूरी है साइकोलॉजिकल।
जी, जी।
साइकोलॉजिकल जानकारी ज़रूरी है कि इस एज में चेंजेस आते हैं तो हार्मोनल चेंजेस के कारण उस बच्ची के या किशोरी के, क्योंकि अब बच्ची किशोरी में चेंज हो गई, उसके व्यवहार में परिवर्तन आता है।
हम्म। जी, जी। हम्म।
तो उस समय उससे कैसा व्यवहार करें, फ्रेंड जैसा व्यवहार करें।
जी।
अगर वो फ्रेंड जैसा व्यवहार नहीं करते हैं तो वो अपने दूसरे फ्रेंड को ढूंढते हैं, क्योंकि वैसे भी <clears throat> उस समय दूसरे फ्रेंड्स के प्रति अट्रैक्शन हो जाता है, दोस्तों के प्रति अट्रैक्शन हो जाता है, अपोजिट सेक्स के प्रति अट्रैक्शन हो जाता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो उस समय ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आ,
बहुत ज़रूरी है। आजकल पेरेंट्स भी बहुत बिजी होते हैं।
बहुत बिजी होते हैं।
हम्म। जो भी समय मिलता है तो वो भी टीवी मोबाइल में चला जाता है।
तो मुझे ध्यान आ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो मुझे अभी ध्यान आ रहा है कि एक फिफ्थ क्लास की बात है। फिफ्थ क्लास में एक स्टूडेंट था, तो उसको उसके पेरेंट्स साइकेट्रिस्ट के पास ले गए और वो बड़ा अजीब ही कारण था, क्योंकि वो जो बच्चा था वो कहता था कि मुझे अपनी क्लास फेलो से, अब सोचिए दस ग्यारह साल, बोले मुझे अपनी उस अपने दोस्त से शादी करना है।
हम्म, हम्म। जी। अच्छा। अच्छा।
और बहुत परेशान कर रहा था घर वालों को, दोनों छोटे, और समझ में भी नहीं आ रहा उसको, तो मैरिज का भी अर्थ मालूम नहीं है कि मैरिज का वास्तव में अर्थ क्या होता है।
दोनों ही छोटे थे वो। जी।
तो वो साइकेट्रिस्ट के पास ले गए, क्योंकि अब बहुत समझाया उसको समझ में नहीं आ रहा था। तो जब वो बच्चे को ले गए तो फिर साइकेट्रिस्ट ने उस बच्चे से पूछा, बेटा ये तो बताओ कि तुम मुझसे क्यों शादी करना चाहते हो, उसमें तुम्हें क्या अच्छा लगता है और तुम जानते हो मैरिज क्या होता है?
हम्म, हम्म।
बोले आंटी मुझे तो पता नहीं कि मैरिज क्या होता है, लेकिन मैं उसके साथ रहना चाहता हूँ। तो कहा क्यों? कहा कि देखो वो ना मेरे पास आती है और बहुत प्यार से बात करती है और अपने पर्सनल प्रॉब्लम भी बताती है, समय देती है, हाँ, और अपनी उसकी भी पर्सनल जो प्रॉब्लम होती है पर्सनल भी मेरे से बात करती है और मैं भी उसे पर्सनल बात करता हूँ, तो मुझे बहुत अच्छा लगा।
अच्छा, समय देती है और बातें करती है। हम्म, हम्म। पेरेंट्स तो समय दे नहीं पाते हैं।
हम्म, तो उसके भी मम्मी पापा जॉब में हैं, मेरे भी मम्मी पापा जॉब में हैं, तो हम लोग को अच्छा लगता है, तो हमको लगता है कि हम उसके साथ रहें।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो देखिए कैसा असर होता है।
अच्छा। जी।
और कभी-कभी इसीलिए उस एज से अपराध प्रारंभ हो जाते हैं।
जी।
आपको एक हम आ, कुछ दिनों पहले ही एक फादर मेरे पास एक अपनी बेटी को लेकर आए, आठ साल की थी वो,
हम्म। हम्म, हम्म।
और उसमें सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टर भी और भी काफ़ी चेंजेस भी नहीं आए थे, आठ नौ दस ऐसे दस के आसपास रही होगी लगभग, हाँ आठ से दस के बीच में ऐसे रही होगी।
दस वर्ष। जी, जी, आठ से नौ।
तो मेरे पास उसको लेकर आए और कहा कि इसको पता नहीं चोट लग गई है, ब्लीडिंग हो रही है।
वो तो बहुत छोटी सी थी।
बहुत छोटी सी थी, करीब दस वर्ष की थी।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो अब मैंने देखा उसका तो मीनार्की भी स्टार्ट नहीं हुआ था, तो मुझे थोड़ा सा डाउट हुआ।
हम्म, हम्म।
पहले तो हम लोग ये सब पूछते नहीं थे और ये लोगों को नॉलेज भी नहीं होती थी पहले।
हम्म, हम्म,
और इस तरफ क्योंकि आजकल सोशल मीडिया का प्रभाव बहुत है और पेरेंट्स को समय नहीं मिलता है, तो उनके फादर को लगा कि कोई चोट वगैरह होगी।
हम्म, हम्म।
उसकी मदर एक्चुअल में थी नहीं, मदर कहीं बाहर गई हुई थी, एक महीने से कहीं बाहर गई हुई थी और आपस में घर में थोड़ा सा टेंशन भी था।
हम्म।
तो उसको लेकर आए तो मुझे डाउट हुआ कि कुछ तो प्रॉब्लम हो सकती है। फिर हमने उसके फादर को बाहर भेजा और उससे पूछा कि बेटा ये तो बताओ कि कुछ तुम्हारे साथ कुछ प्रॉब्लम हुई है क्या, कि तुम किसी के साथ खेलते हो?
हम्म।
तो थोड़ी देर तो कुछ नहीं बोली, बोली हाँ आंटी हम लोग ना खेलते हैं तो अब जैसे हम जो बहुत सारे लड़कों के साथ भी खेलते हैं ना, तो हम कहा हमारे साथ कुछ किया था, हमको समझ में नहीं आया क्या हुआ।
और हमको तो ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई।
हम्म।
अब बहुत ध्यान देना ज़रूरी है, क्योंकि बच्चों को समझ ही नहीं है, इवन मिनार्की स्टार्ट नहीं हुई है और उसके पहले ये प्रॉब्लम हो गई।
माना इस एज में बच्चों का ध्यान देना बहुत ज़रूरी है आज के समय में। हम्म हम्म। हम्म। जी।
और ऐसा नहीं कि कुछ जानबूझ के वो कुछ कर रहे हैं, क्योंकि ये एडोलेसेंट जो एज होती है ये एक्सपेरिमेंटल एज होती है और एक्सपेरिमेंट करते हैं वो सोशल मीडिया को देखकर।
जी। जी जी। इसलिए बच्चों को सोशल मीडिया से
तो बॉयज़ जो होता है, बॉयज़ में भी चेंजेस आते हैं और इसमें गर्ल्स में भी चेंजेस आते हैं।
जी जी।
जो बॉयज़ होते हैं उसमें भी हार्मोनल चेंजेस आते हैं, उसमें टेस्टोस्टेरोन बढ़ता है, इसमें एस्ट्रोजन बढ़ता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो दोनों ये एक्सपेरिमेंटल एज होती है, इसीलिए पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए, उनको ये बच्चों को सारा बतलाना चाहिए, उनके साइकोलॉजी पे ध्यान रखना चाहिए कि आपको कैसा रहना है और आप में ये चेंजेस आ रहे हैं तो क्या-क्या, हाँ, क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती।
क्योंकि वो अवस्था होती है ना, वो बच्चा है ना, वो युवा है।
पहले ये आवश्यकता नहीं थी, आजकल पेरेंट्स को जागरूक होने की आवश्यकता है, क्योंकि जब हम लोग छोटे थे तो हम लोग क्या करते थे, स्कूल से आए, पाँचवीं छठवीं का तो हमें याद है, स्कूल से आए, बस्ता एक तरफ रखा और रखने के बाद खेलने बाहर चले गए, कुछ तो मालूम भी नहीं था और सारा ध्यान खेल पे था, सोशल मीडिया तो था नहीं, तो कभी कुछ पता भी नहीं था, ये सारी बातें कुछ मालूम भी नहीं थी, क्योंकि ना ऐसे मूवीज़ देखते थे ज़्यादा, हाँ वो बस पढ़ते थे।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। एकदम स्वतंत्र लाइफ है।
तो ये पहले ज़्यादा इसलिए अपराध कम भी होते थे और थोड़ा सा लेट भी था।
जी। जी।
ये जो मीनार्की की एज है आ, वो उसमें उस समय थर्टीन फोर्टीन से पहले लोगों को नहीं होता था।
वो लगभग कितनी एज थी? जी।
आजकल जो हमारे पास जो आती हैं गर्ल्स, वो ग्यारह साल में सबको हो जाता है।
हम्म हम्म। अच्छा। इस एज में बच्चों का ध्यान रखना भी ज़रूरी नहीं है, सिर्फ आपका फ़र्ज़ है कि आप उस पर बच्चों पर बहुत अच्छे से ध्यान रखें, उनसे दोस्ती करें, उनको अपना फ्रेंड बनाएं, सोशल मीडिया से विशेष रूप से उनको दूर रखें, क्योंकि ये एज ऐसी होती है कि इस समय आप बच्चे को एक बहुत अच्छा इंसान बना सकते हो और अगर हम उस समय बच्चों पर ध्यान नहीं देंगे तो वो बुरी संगत में भी फंस सकते हैं।
जी
इसलिए बहुत बहुत ज़रूरी है इस एज में विशेष रूप से किशोरियों पर भी और किशोरों पर भी ध्यान देने की। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, ये तो हुई कुछ जानकारी कि कैसा व्यवहार अपने माता-पिता को बच्चों के साथ करना चाहिए और क्या-क्या समस्याएं आ सकती हैं इस एज में।
हाँ, एडोलेसेंट एज में तो मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम तो होती है मीनार्की से लेकर दो साल तक।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
वो तो हम अगले एपिसोड में देखेंगे कि क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है। फिर भी थोड़ा सा अगर हम जानकारी रखें तो अच्छा है कि मीनार्की के बाद दो साल तक जो मेंसेस होता है वो इरेगुलर हो सकता है, उसमें कोई घबराने की आवश्यकता नहीं है, तो इरेगुलर पीरियड भी हो सकता है। दूसरी बात, कभी-कभी गठान भी हो जाती है कहीं-कहीं, है ना, क्योंकि हमारे यहाँ टीबी भी बहुत ज़्यादा कॉमन है, तो टीबी की गठान भी कहीं हो सकती है।
हम्म हम्म।
और डिसमेनोरिया,
ये डिसमेनोरिया ये क्या होता है?
डिसमेनोरिया अर्थात दर्द होना, तो ये मासिक धर्म के समय भी दर्द होता है और शुरू में एडोलेसेंट एज में ये ज़्यादा हो सकता है।
जी। हम्म।
और डिसमेनोरिया इसका जो कारण और भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन एडोलेसेंट एज में अलग कारण होता है।
हम्म हम्म।
एडोलेसेंट एज का जो कारण होता है, जो यूट्रस स्पाज्म में जाता है, मतलब कॉन्स्ट्रिक्ट होता है, कॉन्स्ट्रिक्ट होता है और उसकी जो ओपनिंग होती है बहुत छोटी होती है, तो उसके कारण जब ब्लड फ्लो में निकलता है तो उसको दर्द होता है, तो उसको हम प्राइमरी डिसमेनोरिया कहते हैं।
जी। हम्म। जी जी। जी जी। हम्म हम्म।
ये इसमें प्रॉब्लम हो सकती है। और इस एज में अगर सफाई का ध्यान ना रखा जाए, तो साफ सफाई का ध्यान ना रखा जाए तो यूरिनरी इन्फेक्शन भी बहुत ज़्यादा कॉमन होता है और फीमेल्स में ज़्यादा होता है, गर्ल्स में ज़्यादा ये कॉमन होता है, मेल्स में कम होता है, क्योंकि यूरिनरी ट्रैक्ट जो होता है वो कि जो यूरेथ्रा होता है बिल्कुल सामने बाहर की ओर होता है, जो पेशाब की ओपनिंग होती है बाहर होती है, इसलिए इन्फेक्शन हो सकता है।
साफ सफाई का भी ध्यान रखना। हम्म। हम्म।
तो इसलिए साफ सफाई का विशेष इस समय ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और पेट में दर्द और भी अन्य कारणों से होता है। एक और कारण होता है कि जब मेंसेस स्टार्ट होता है और अगर जिसको हम कहते हैं एनाटॉमिकली प्रॉब्लम, एनाटॉमिकली मतलब कि, कि यूट्रस ठीक तरह से डेवलप नहीं है और अगर उसमें ओपनिंग नहीं है तो अंदर तो ब्लड निकल रहा है, अंदर ब्लड निकल रहा है, बाहर नहीं जा रहा है, तो उसको हर मास दर्द होता है,
हम्म हम्म। ये क्या होती है? हाँ। हम्म। हम्म। लेकिन ब्लीडिंग नहीं होती।
ब्लीडिंग नहीं होती है।
जी।
तो इसको हम क्रिप्टोमेनोरिया बोलते हैं, अर्थात वो जो ब्लड है वो छुपा हुआ है और यूट्रस इतने बड़े-बड़े गठान भी बन जाती है।
जी। तो फिर ऐसे में क्या करना चाहिए?
ऐसे में जब वो हमारे पास जब आते हैं पेशेंट तो फिर हम उनको ऑपरेट करते हैं, उनको आर्टिफिशियल ओपनिंग बनाते हैं, फिर वो नॉर्मल हो जाता है, कोई घबराने की बात नहीं।
हम्म हम्म।
इसलिए अगर बहुत ज़्यादा दर्द बच्ची को हो रहा है और मेंसेस स्टार्ट नहीं हो रहा है तो ज़रूर डॉक्टर के पास सलाह लें, हो सकता है कुछ कंजेनाइटल एनोमलीज भी।
जी। हम्म हम्म। जी। डॉक्टर की सलाह लेना ज़रूरी है। आ, डॉक्टर जी जैसे बताया मेंसेस के बारे में, तो मेंसेस प्रॉब्लम महिलाओं को होती है, लड़कियों को होती है, तो दोनों में अंतर क्या है?
जी। जी। एडोलेसेंट एज से जब मेंसेस स्टार्ट होता है तो उस समय इर्रेगुलर हो सकता है और जब एक बार वो सेट हो जाता है तो फिर रेगुलर होता है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
फिर वो जब तक मेनोपॉज स्टार्ट नहीं होता है तब तक बिल्कुल रेगुलर साइकिल रहती है, 28 डेज़ की, 30 डेज़ की ऐसी साइकिल रहती है और ये इरेगुलर होता है। तो दोनों में और ऐसे कोई खास अंतर नहीं है, सिर्फ इरेगुलर रहता है वो रेगुलर रहता है और अमाउंट तो बराबर ही होना चाहिए।
जी जी।
उसमें कोई अगर ज़्यादा जाता है तो वो भी प्रॉब्लम कहलाएगी, चाहे वो एडोलेसेंट एज की हो, टीन एज की हो या शादी के बाद महिला की हो, वो लगभग एक ही होती है, दोनों में कोई अंतर नहीं रहता है ज़्यादा।
हम्म।
डॉक्टर एक और सवाल कि हमारे यहाँ एक बहन आई थी, उसका एक बच्चा था, तो अपने जैसे हम टीन एज की बात कर रहे हैं, तो उस समय उस बहन ने परेशानी बताई थी कि पहले बच्चा बहुत अच्छा था, लेकिन बाद में बहुत ज़िद्दी हो गया और कोई बात नहीं मानना और सामान फेंक देना, तो उस स्वभाव को उस एज में क्या आना ज़रूरी है कि ज़िद्दीपन, हार्मोन्स चेंज हो जाते थे इसलिए क्या वो तनाव बढ़ जाता है बच्चों का?
हम्म हम्म हम्म। हाँ, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
जी।
बहुत ज़्यादा अगर हो रहा है,
वो माँ बहुत परेशान थी, बहुत प्रयास किए, लेकिन वो बच्चा ठीक नहीं हो रहा था। तो
हम्म, इस एज में आजकल मेंटल प्रॉब्लम भी स्टार्ट हो गई है। जैसे बताएं कि स्ट्रेस से स्टार्ट होता है, पेरेंट्स उस समय ध्यान नहीं देते हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
इवन जब गर्भावस्था के समय भी अगर मदर स्ट्रेस में रहती है तो उसका इफेक्ट भी बाद में होता है, बच्चे पर होता है।
हम्म। हम्म। बच अच्छा, बच्चे पर होता है बाद में।
तो बच्चों पर ध्यान देना तो शुरू से ज़रूरी है।
हम्म हम्म।
और अब उस एज में प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि जब भी हमारे पास बहुत सारी महिलाएं अपने बच्चों को लेकर आती हैं, बेटियों को लेकर आती हैं, बेटियों को लेकर आती हैं, तो उस समय हम उनसे हमेशा एक हिस्ट्री ज़रूर पूछते हैं कि क्या गर्भावस्था के समय ऐसा तो नहीं कि आपको स्ट्रेस था।
जी।
तो एक तो सचमुच एक महिला ने बताया, वो मेडिकल कॉलेज में गई हुई थी और उसके बेटे को डिप्रेशन था।
हम्म हम्म। हम्म।
तो काउंसलिंग के लिए बहुत सारे लोग हमारे पास भेजते हैं अपने बच्चों को, तो वो उसको लेकर आई, हमारे पास आई और कहा कि डॉक्टर ने आपके पास भेजा है कि काउंसलिंग के लिए।
हम्म।
तो हमने उसको हिस्ट्री पूछा, तो उसने सचमुच हिस्ट्री बताया कि मैडम आप बिल्कुल सही बोल रहे हो, जब मेरी शादी हुई थी तो जिस घर में मैं आई वो जैन फैमिली से बिलोंग करती थी।
हम्म हम्म। हम्म। जी। हाँ जी।
तो उस फैमिली में जब मैं आई तो मेरे हस्बैंड बहुत गुस्सा करते थे और घर का वातावरण बहुत ख़राब था, मुझे बहुत ख़राब लगता था, मुझे लगता था मैं इस घर में दोबारा आऊँ ही नहीं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
लेकिन पहली ही बार मैं प्रेग्नेंट हो गई थी और जब मैं वापस गई तो जैन समाज में एबॉर्शन नहीं कराते हैं, उनमें ये अच्छा नहीं माना जाता है।
जी। अच्छा। हम्म।
तो उसने कहा मुझे मजबूरी में फिर से मुझे वापस आना पड़ा। नौ मास मुझे इतना ज़्यादा टेंशन था कि मैं बहुत मुश्किल से इस घर में रह पाई। और और आज उस समय काफ़ी समय तक तो वो बच्चा ठीक था, लेकिन अब जब युवा हुआ है तो उस समय उसको डिप्रेशन हो गया है और माँ का असर बच्चे पर आ गया है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। माँ का असर बच्चे पर आया है।
तो माँ को भी जागरूक रहना चाहिए कि मेरा बिहेवियर शुरू से कैसा था। और उसका जो दूसरा बच्चा था, बोले तब तक तो मैं सेटल हो गई थी उस घर में, तो जब दूसरा बच्चा, जब दूसरी बच्ची थी उसकी, तो जब दूसरी बच्ची जब हुई तो उस समय मैं बिल्कुल अच्छी थी, जबकि वो तो बेटी थी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
जब बेटी हुई तो वो मेंटल स्टेटस की बहुत अच्छी थी, क्योंकि उस समय एडजस्ट कर चुकी थी कि जैसा वातावरण था।
अच्छा।
तो वो जो बेटी है बहुत अच्छी है और माँ को भी समझाती है, घर वालों को भी समझाती है, तो उसमें ये चेंजेस, तो कभी-कभी ये भी कारण हो सकता है।
अच्छा। जी। जी।
तो कारण तो पेरेंट्स का ही यूजुअली रहता है जो उसका प्रभाव होता है। तो इस एज में भी पेरेंट्स को ध्यान दे, अगर जो गलती की अब उसको तो हम सुधार तो सकते नहीं हैं, लेकिन इस समय थोड़ा ध्यान रख सकते हैं कि हम अपने बिहेवियर को देखें, हम अपने घर के वातावरण को देखें कि ऐसा तो नहीं कि घर में आपस में अभी भी टेंशन है, क्योंकि उसको वो रिफ्लेक्ट करता है बच्चा, क्योंकि बच्चा वही सीखता है।
सुधार नहीं सकते हैं। जी। वही सीखता है, हाँ जी।
अगर घर में मान लो फादर चिल्ला रहे हैं तो फिर बच्चे तो वही करेंगे ना, और इसके कारण उसका इफेक्ट तो होता ही है।
हुँ, हुँ। जी, जी।
तो घर के वातावरण को सुधारें तो बहुत अच्छा।
जी, जी। घर के वातावरण को सुधार के रखना है और आध्यात्मिक माहौल बना के रखना है।
आध्यात्मिक माहौल, आध्यात्मिकता का तो बहुत ज़्यादा असर होता है।
जी। आ, जैसे कि आपने बताया कि आध्यात्मिक माहौल बनाकर रखना है, लेकिन कई बार बच्चे सकारात्मक प्रयासों से भी नहीं बदलते, तो जैसे आपने कहा कि हम काउंसलिंग कराते हैं, तो ऐसे बच्चों की काउंसलिंग कराना ज़रूरी है क्या?
काउंसलिंग अगर पेरेंट्स ही करें तो बहुत अच्छे,
जी।
क्योंकि वैसे तो हमारा जॉब भी काउंसलर का नहीं है, लेकिन बहुत सारे बच्चों को ले लेकर आते हैं, क्योंकि आध्यात्मिकता ही सबसे अच्छी काउंसलिंग होती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। जी, जी। तो आध्यात्मिकता के बारे में हमारे दर्शकों को बताएंगे आप कि आध्यात्मिकता को कैसे जीवन में लेकर आना है।
हाँ।
हाँ, पहले एक समय था कि मनुष्य का जीवन आध्यात्मिक ही होता था, लेकिन आजकल आध्यात्मिकता से सोशल मीडिया के कारण दूर जा रहे हैं, तो इसको कैसे जीवन में उतारना है आध्यात्मिकता को?
आध्यात्मिकता कोई ऐसा नहीं है कि आप पूजा पाठ करने लगो, कि अब सारा समय आप मंदिर में बैठे रहो, ये नहीं है।
हम्म, हम्म। जी।
आध्यात्मिकता होता है, इसको स्पिरिचुअल हेल्थ भी कहते हैं, मतलब ये एक स्वास्थ्य या अच्छा जीवन जीने का एक तरीका भी है।
स्पिरिचुअल हेल्थ। हम्म।
आध्यात्मिक स्वास्थ्य अर्थात कि स्वयं को जानना, स्वयं की आध्यात्मिक शक्तियों को जानना, जो हर मनुष्य, हाँ, जो हर मनुष्य की आवश्यकता है।
स्वयं को जानना। जी। जी।
जैसे उस बच्चे का भी आपने कहा कि वो बच्चा क्या चाहता है, प्रेम चाहता है। तो माँ बाप हो सकता है उसको वो प्रेम ना दे पाए।
जी।
क्यों नहीं दे पाते हैं? क्योंकि माँ बाप स्वयं खाली हैं। तो अगर कोई भी व्यक्ति के अंदर आध्यात्मिकता है, उसका अर्थ है कि उसके अंदर प्रेम जागृत है, प्रेम से वो भरपूर है।
हम्म, हम्म।
तो जब वो प्रेम से भरपूर होता है तो उसके अंदर से वो प्रेम के वाइब्रेशन निकलते हैं।
जी। जी, जी।
तो ना चाहते हुए भी वो बच्चा उसको एब्जॉर्ब करेगा और अपने आप ही ठीक हो जाएगा।
अच्छा। जी, जी।
और तो इसके लिए स्वयं की पहचान जरूरी है। अब उस पहचान के बाद भी कभी-कभी हम शक्ति को नहीं महसूस कर पाते, उस प्रेम को नहीं महसूस कर पाते, क्योंकि वातावरण के कारण खाली हो गए हैं।
हम्म, हम्म।
तो सुप्रीम पावर को याद करना जरूरी है। तो ये स्टडी भी हुई है कि जो परमात्मा पर विश्वास करता है
जी।
चाहे किसी भी रीति से, उसके घर में सुख शांति होती है, क्योंकि एक आध्यात्मिक शक्ति उसके अंदर रहती है।
हम्म, हम्म। जी।
तो जो हम राजयोग का अभ्यास करते हैं उसमें परमात्मा एक हमारे फादर के रूप में है।
अच्छा, पिता के रूप में उसको याद करना है।
तो जैसे फादर बच पिता के रूप में, तो हम उसको अपने फादर के रूप में देखते हैं, पेरेंट्स अपने फादर के रूप में देखते हैं, बच्चों को भी यही सिखाते हैं। तो बच्चों में भी एक बहुत शांति की भावना आती है और उसके अंदर प्रेम की भावना जागृत होती है और बाहर का उसका प्रभाव बहुत कम हो जाता है, दोस्तों का, मीडिया का प्रभाव।
जी, जी। जी। आप, आपने इतनी अच्छी सलाह दी हमारे दर्शकों को आ, कि महिलाओं के प्रति क्या-क्या जागरूकता है और टीन एज में जो समस्याएं होती हैं उसमें माता-पिता को अपना कैसा रोल करना चाहिए। इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद डॉक्टर पुष्पा पांडे जी।
नमस्कार, ओम शांति।
ओम शांति। आ, आप सभी ने जाना कि टीन एज में जो जो समस्याएं होती हैं उसमें विशेष माता-पिता को जागरूक रहना बहुत ज़रूरी है और अपने बच्चों के साथ दोस्ती भी करना ज़रूरी है, उनकी बातें भी सुनना है और उन सुनकर उनकी बातों को हल भी करना है ताकि बच्चे बाहर की बुरी संगत में बिल्कुल भी ना फंसें। आप स्वस्थ रहें, खुश रहें, ये मैं शुरू से बोलती आ रही हूँ, यही हम चाहते हैं। और हम फिर मिलेंगे एक नए प्रश्नों के साथ। ओम शांति।
ओम शांति, नमस्कार।
नमस्कार।